नमस्कार दोस्तों, हैप्पी environment day. दोस्तों, आज वातावरण डे है तो ये डे हमें डेली मनाना चाहिए क्योंकि दोस्तों वातावरण को शुद्ध रखना हमारा काम है और शुद्धता बनाए रखने के साथ साथ प्रकृति की जो देन हमारे पास है, बहुत ही सुंदर पेड़ पौधे, वो हमें ज़रूर लगाने चाहिए, चाहे किस तरह से भी लगाएँ। बड़े बड़े ग्राउंड आपके पास है तो बड़े बड़े पेड़ लगाइए, अगर आपके पास बड़े बड़े ग्राउंड नहीं है तो टेरिस है तो टेरिस पर लगाइए, छत पर बहुत अच्छे से जो है गमलों में आप जो है प्लांट लगा सकते हैं। भले ही हमें उतनी जो है हेल्प नहीं मिल पाएगी जितनी बड़े बड़े पेड़ पौधों से मिलती है, लेकिन दोस्तों आँखों को जो सुकून मिलता है हमारे इन पौधों को देखकर, इन फूलों को खिलते हुआ देखकर, और जो हमारी मेहनत है उनके फूल जो खिलते हैं। थोड़ा सा दोस्तों चेंज किया है, एक ही एक तरह का गार्डन देख के मैं भी बोर हो गई थी, तो मैंने इस तरह से बड़े बड़े प्लांटर और बड़े के आसपास छोटे छोटे प्लांटर रख दिए हैं। और देखिए दोस्तों कितने सुंदर लग रहे हैं एकदम। इतनी तेज़ धूप में, अभी तो हमारे यहाँ पर तेज़ धूप के साथ इतनी ज़्यादा उमस है, बारिश की तैयारी है दोस्तों, बारिश की तैयारियाँ भी बहुत ढेर सारी हमें करनी है। तो दोस्तों थोड़ा सा ओवरव्यू मैं आपको दे रही हूँ और थोड़ा वातावरण पे भी थोड़ा लेक्चर दूँगी क्योंकि बहुत ज़रूरी हो गया है हम सबको समझना कि दोस्तों प्रकृति ने जब हमें इतनी सुंदरता प्रदान की है तो क्यों ना हम उन चीज़ों का उपयोग करें। दोस्तों बहुत बिजी लाइफ भी जब होती है ना तो भी हम बहुत सारे ऐसे पौधे होते हैं जो बहुत ईजी टू ग्रो और बहुत ईजी से हम मेंटेन करके रख सकते हैं, तो आप वो ही पौधे लगाइए। आपके पास छोटी सी बालकनी है तो वहाँ पर ही लगाइए, पर दोस्तों पौधे ज़रूर लगाइए, बहुत ज़रूरी होता है। हर घर में दस पौधे होना बहुत ज़रूरी होता है। और धीरे धीरे दोस्तों ये शौक़ बहुत तेज़ी से बढ़ता है। जब आप इन गमलों में लगे हुए पौधों में जब फूल खिलते हुए देखते हैं ना तो मन होता है कि थोड़े और प्लांट लगा लिए। और दोस्तों जब आप इनके पास आकर बैठेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा सुकून मिलेगा। ये देखिए दोस्तों किस तरह से मेरे जो सारे प्लास्टिक के पोट हैं, मैं सारे प्लास्टिक की चीज़ों का यूज़ करती हूँ क्योंकि ये वेस्ट मटेरियल होता है जो हमारे वातावरण को अशुद्ध करता है, तो उसको अच्छे काम में यूज़ क्यों ना लिया जाए। ये देखिए दोस्तों प्लास्टिक की थैलियाँ, प्लास्टिक के जार वगैरह जो भी है, सभी में मैंने जो है पौधे लगा दिए हैं। प्लास्टिक की जो थैलियाँ आती है, बॉटल्स आती है, तो सारी चीज़ों का मैंने यूज़ करके अपना गार्डन तैयार किया है। तो देखिए दोस्तों वेस्ट मटेरियल से भी हम वातावरण को शुद्ध रख सकते हैं। अगर प्लास्टिक को हम इधर उधर फेंक देंगे तो वो हमारे वातावरण को अशुद्ध करता है और न ही वो डिकम्पोस्ट होता है, कुछ भी नहीं। तो दोस्तों, इस तरह से पेड़ पौधे लगा दीजिए आप तो देखिए बहुत अच्छा सा उसका उपयोग हो जाएगा। और देखिए जब फूल खिलेंगे तो आपको बहुत ही खुशी होगी। दोस्तों, थोड़ा टाइम हमारी ज़िंदगी मतलब हमारी ज़िंदगी में हमारे लिए भी होना चाहिए और सबसे बेहतर गार्डनिंग होता है जब आप व्यस्त भी रहेंगे और स्वस्थ भी रहेंगे। दोस्तों, ये प्लांट सभी हमें एकदम एयर प्यूरीफाई मतलब बिल्कुल हवा को शुद्ध करके हमारे आसपास के वातावरण को शुद्ध करते हैं। तो ये सभी जानते हैं, लेकिन मानता कोई नहीं है। तो दोस्तों, पेड़ पौधे भले ही छोटे हो, बड़े हो, अगर आपके पास ग्राउंड है तो आप बड़े बड़े पेड़ ज़रूर लगाइए, बड़े पेड़ ही लगाने चाहिए, उससे शुद्धता जल्दी और बहुत दूर दूर तक जाती है। लेकिन दोस्तों, अगर आपके पास ग्राउंड नहीं है तो टेरिस पर ही पौधे लगाइए, पर पौधे ज़रूर लगाइए। और जो आपके आसपास रहते हैं सबको सलाह दीजिए कि आप पौधे लगाइए। दोस्तों, मैं उनको ले जा ले जाकर पौधे देती हूँ कि आप भी पौधे लगाइए, क्योंकि दोस्तों धीरे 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 क्या हो जाता है कि एक कड़ी बनती जाती है और उस कड़ी से सब एक दूसरे से जुड़ते जाते हैं। जब फ्री में चीज़ें मिलती हैं ना दोस्तों, तो सभी उसके लिए तैयार हो जाते हैं। तो दोस्तों, मैं पौधे तैयार करती हूँ और सभी को देती हूँ, जिससे कि आप मैं कभी दिखाऊँगी आपको मेरे आसपास जितने भी घर हैं सभी के यहाँ प्लांट लगे हैं और यही प्लांट लगे हैं जो मैं इनको कटिंग से बीज से तैयार करके देती रहती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, बंदर भी आते हैं, सभी नेचुरल चीज़ें हैं, चिड़िया, पशु पक्षी का आना, बंदरों का आना और थोड़ा सा नुकसान भी करके जाते हैं। लेकिन दोस्तों, ये सब चीज़ें प्रकृति से जुड़ी हुई है और इन सब का अपना अलग-अलग महत्व है। तो दोस्तों, आज थोड़ी मेरी तबीयत भी ख़राब है, लेकिन फिर भी मैं आज चाहती थी कि मैं वीडियो आपके साथ शेयर करूं, क्योंकि आज वातावरण दिवस है और दोस्तों ये दिवस डेली मनना चाहिए, क्योंकि हम अपने आसपास के वातावरण को शुद्ध रखेंगे तभी ये सब संभव हो पाएगा। सबसे पहले बात आती है कि वातावरण अशुद्ध कैसे हो रहा है, तो सबसे ज़्यादा अशुद्ध होता है ध्वनि प्रदूषण और धुआं प्रदूषण। धुआं प्रदूषण दोस्तों इसलिए होता है कि आ, तो चलिए दोस्तों, अब मैं ज़्यादा बोल नहीं पा रही हूँ, तो थोड़े पेड़ पौधे दिखा देती हूँ। अगले और बहुत सारी बातें आपके साथ मैं बहुत जल्दी शेयर करूँगी, क्योंकि मुझे बोलने का <laughs> बहुत शौक़ है। तो ये देखिए दोस्तों, किस तरह से फूल खिल रहे हैं। अभी क्या है, बहुत ज़्यादा गर्मी है तो बहुत जो हार्डी प्लांट होते हैं वही फ्लावरिंग कर पाते हैं। ठंड में क्या होता है कि जो सीजनेबल प्लांट है वो बहुत अच्छे से हेवी ब्लूमिंग करते हैं, हेवी फ्लावरिंग करते हैं, लेकिन अभी जो परमानेंट प्लांट है वही फ्लावरिंग कर पाते हैं। और दोस्तों, मेरी छत पर अभी परमानेंट प्लांट ही ज़्यादातर आप देख सकते हैं। मेरे यहाँ पौधे मिलते नहीं हैं, नर्सरी एक खुली थी वो बंद हो गई, क्योंकि सबको फ्री में पौधे चाहिए रहते हैं। तो।
ये देखिए दोस्तों, सारे कटिंग से लगे हुए हैं, सारे प्लास्टिक मटेरियल में लगे हुए हैं और सभी में प्लांट अच्छे से चल रहे हैं। पूरी कोशिश करती हूँ कि मेरे प्लांट जो है ख़राब ना हो और मैं इनको बचा कर रख पाऊँ, क्योंकि दूसरी बार ग्रो करना, उनसे फ्लावरिंग लेना बहुत लंबा हो जाता है। और कुछ वेजिटेबल्स भी है जो बंदरों के लिए उगाई है, आकर खाए मज़े से। ये देखिए दोस्तों एमरेसिस लिली में बहुत सारे बल्ब निकल आए हैं और हाँ, अगर आप आपके आसपास के वातावरण को शुद्ध रखना चाहते हैं तो ऐसे ही पौधे लगाइए। धन्यवाद दोस्तों।